Good morning everyone, fifth class. Today is seventh of October और डे है वेंसडे। आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर 162 से, पेज नंबर 162 से, maths magic page number 162 से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे ऊपर लिखा है हेल्पिंग हैंड्स, ठीक है। अ, तो यहाँ पे लिखा है इन द ईवीएस पीरियड, ठीक है। ईवीएस के पीरियड में क्या हुआ कि the teacher asked children whether they help their parents at home, ठीक है। जो टीचर है वो पूछ रही है कि, अ, आप जो है वो घर में जो है वो अपने पेरेंट्स की हेल्प किस तरह से करते हैं। तो वो चार्ट बनाने लगी। कुछ बच्चे बोल रहे थे कि हम जो है वो बाज़ार जाते हैं सामान लाने, कुछ बोल रहे थे कि हम जो, हम लोग जो है वो बर्तन धोते हैं, यूटेंसिल को साफ़ करते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या क्या होता है। देर वर डिफरेंट आंसर, सबके जो है वो अलग अलग आंसर आते हैं। Children's names the work in which they have help their parents the most, ठीक है। चिल्ड्रंस जो है वो, uh, वो चीज़ें बताई जो कि सबसे ज़्यादा जो वो घर में, uh, काम करते हैं, जो हेल्प करते हैं पेरेंट्स की, कैसे करते हैं। The teachers collected their answer and made a table, ठीक है। टीचर्स ने जो है वो, अ, कलेक्ट किए सबके आंसर और, अ, एक टेबल बनाया। तो कैसा टेबल बनाया, कुछ इस तरह से, ठीक। देखिए help most in house work, most मतलब सबसे ज़्यादा जो है वो उन्होंने क्या काम किया घर में, ठीक है। तो going to the market, market गए 47 चिल्ड्रन, ठीक है। वॉशिंग यूटेंसिल, बर्तन साफ करते हैं 15 चिल्ड्रन। वॉशिंग क्लॉथ्स, कपड़े धोते हैं 3 चिल्ड्रंस। मेकिंग सर्विंग फूड, ठीक है। मेकिंग बनाना, सर्विंग मतलब सर्व करना, देना, ठीक है। uh, तो फूड को बनाना और सर्व करते हैं कितने, 25 people, 25 children sorry. Cleaning the house, house को क्लीन करते हैं, ठीक है। अ, तो 10 पीपल ऐसे हैं, सॉरी 10 चिल्ड्रन, 10 चिल्ड्रन ऐसे हैं जो कि, अ, हाउस को क्लीन करते हैं, साफ करते हैं। तो लास्ट में इसने पूछा कि total children who said they help their parents, ठीक है। टोटल चिल्ड्रन, अ, कितने हैं जो कि हेल्प करते हैं अपने पेरेंट्स की, तो टोटल आप लोग इसको चेक कर लीजिएगा, 100 आ जाएगा, ठीक है, 100 आ जाएगा। अब देखिए 100 आपको पता है कि परसेंटेज में हम लोग 100 को लिख सकते हैं, तो इस टेबल को आपने बनाना है और परसेंटेज को, अ, कैसे जो अब आपने जो वो आगे क्वेश्चन पूछा है कि इसका जो है वो एक, अ, पाई चार्ट बनाना है, CHAPATTI CHART जिसे हम यहाँ पे लिखा है, CHAPATTI CHART बनाना है। चपाती कैसी होती है, चपाती होती है, अ, गोल, चपाती होती है गोल, ठीक है। कईयों की गोल होती है, कईयों की थोड़ी सी चपटी जैसी होती है, लेकिन, अ, चपाती को हम लोग यहाँ पे गोल ही लेंगे, ठीक है। तो चपाती, CHAPATTI CHART बनाना है, चपा चार्ट में हमें बताना है कि कितने परसेंट जो है वो मार्केट जाते हैं, कितने जो है वो यूटेंसिल को साफ करते हैं, कितने जो है वो क्लॉथ्स को, अ, वॉश करते हैं, कितने जो है वो सर्विंग फूड करते हैं, कितने जो है वो हाउस को क्लीन करते हैं, ठीक है। तो देखिए कैसे बनाते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग है और ये अगर आपको पता लग जाए आज तो आप, आपके जो है वो बहुत हेल्प करने वाला है, ठीक है। तो ध्यान से देखना है आपने, इस टेबल को जो है आपने फिर कॉपी पर अच्छे से बनाना है और आज हम लोग जो है वो इसी चार्ट को बनाना सीखेंगे, आज हम लोग और कुछ भी नहीं करेंगे। चलिए देखते हैं।
सबसे पहले हमें पता है कि कितने आए थे, 47 जो वो मार्केट जाकर जो अब अपनी पेरेंट्स की हेल्प करते हैं। जैसे पेरेंट्स ने बोला कि मार्केट से सब्जी ले जाओ, ठीक है, ग्रॉसरीज वगैरह ले आओ कुछ, ठीक है, दूध वगैरह ले आओ, तो कुछ भी, तो वो मार्केट गए। क्यों गए? क्योंकि उनके जो वो हेल्प करनी है पेरेंट्स की, ठीक है। तो 47 जो है वो 100 में से 47 का क्या मतलब हुआ? 100 में से 47 का मतलब हुआ, देखिए परसेंटेज हमेशा 100 में से देखी जाएगी और टोटल यहाँ पे चिल्ड्रन भी 100 ही है, ठीक है। तो 47 चिल्ड्रन का मतलब है 100 में से 47%, ठीक है। इस बात को आप लोग समझ गए होंगे, तो बहुत अच्छी बात है कि 47 100 में से 47 का मतलब 47% जो है वो गए कहाँ? मार्केट, ठीक है। तो 15 का 15% हो गया, क्योंकि 100 चिल्ड्रन है। अगर मान लो यहाँ पे 120 या 130 के आसपास होते तो हम लोग ऐसे नहीं लिखते, तो हमें परसेंटेज निकालना पड़ती। लेकिन यहाँ पे आसान है कि 100 में से दिया गया है तो हम लोग डायरेक्ट यहाँ पे परसेंटेज लगा सकते हैं। 3% जो वो यहाँ पे गए, 25% यहाँ पे गए, 10% यहाँ पे गए, ठीक है। तो याद रखिए 47% मार्केट गए, वॉशिंग यूटेंसिल जो है वो 15% और क्लॉथ्स के लिए 3% और सर्विंग फूड या मेकिंग फूड 25 या क्लीनिंग हाउस जो करते हैं वो 10% जो है वो बच्चे क्लीनिंग हाउस करते हैं, मतलब कि हाउस को साफ करते हैं, ठीक है। तो कैसे इसको बनाएंगे, कैसे जो वो CHAPATTI CHART बनाएंगे, कैसे जो वो एक पाई चार्ट बनाएंगे, कैसे जो वो हम लोग चार्ट के थ्रू जो वो बताएंगे कि कितने परसेंट जो वो यहाँ जाते हैं, कितने परसेंट जो वो कैसे कैसे हेल्प करते हैं, ठीक है। तो चार्ट की हेल्प से हमने जो वो बताना है आज। तो देखिए सबसे पहले सबसे पहले देखिए एक सर्कल आपने लगाना है। सर्कल लगाएंगे तो थोड़ा बड़ा सा सर्कल लगाना है जो कि पेज का पूरा हाफ हो जाए, ठीक है। पेज में पूरा हाफ कवर हो जाए। जैसे मान लो ये है आपका पूरा पेज, तो हाफ और यहाँ पे हो गया एक सर्कल, ठीक है। तो ऐसा सर्कल लगाएं जो कि काफ़ी बड़ा सा हो, क्योंकि उसमें आपने बताना है, ठीक है। जैसे मान लो फिर से मैं बता रहा हूँ यहाँ पे, जैसे मान लो ये है आपका वन साइडेड वाला पेज, ठीक है, इतना लंबा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने हाफ जैसा करना है और यहाँ पे पूरा सर्कल आपने लगाना है, ठीक है। थोड़ा बड़ा जैसा होना चाहिए। अब देखिए क्या करना है आपने, आपको पता है कि 25 चिल्ड्रन जो है वो मेकिंग एंड सर्विंग फूड करते हैं, ठीक है, 25 चिल्ड्रन। तो 25 के लिए 25 पार्ट्स होना चाहिए, ठीक है, 25th part होना चाहिए और पूरे सर्कल का। तो हमें कैसे पता चलेगा, देखिए पूरा समझिए पहले इसको। अगर मैं बीच के इसको बोलते हैं सेंटर, केंद्र जिसको बोलते हैं सेंटर बोलते हैं इसको, सेंटर पॉइंट, ठीक है। बीच वाला होता है सेंटर पॉइंट, सर्कल के बीच में होता है सेंटर पॉइंट, ठीक है, सर्कल के बीच में सेंटर पॉइंट होता है। अब देखिए आपको पता है कि ये पूरा एंगल जो है वो 360 का होगा, इतना हमने पढ़ चुके हैं कि 360 का टोटल एंगल होता है अंदर, ठीक है। जैसे मैंने ये राउंड लगाया पूरा, तो ये कितना राउंड लगा, 360 का लगा। अब देखिए अगर मैंने एक लाइन लगा ली, आपने कोई भी कहीं भी किसी भी साइड एक लाइन पहले ड्रॉ करनी है, ठीक है, किसी भी साइड, जैसे मान लो ये मैंने लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक है। अब देखिए 25 बोला है तो हम कितने एंगल पर जो है वो इसको काटेंगे कि दूसरी लाइन लगाएं 25 बन जाए, ठीक है, आपको पता है कि हंड्रेड का ट्वेंटी फाइव जो है वो वन फोर्थ होता है। क्या बोला मैंने, हंड्रेड का ट्वेंटी फाइव जो है वो वन फोर्थ होता है। लेकिन मैं एक दूसरे तरीके से आपको बताऊंगा कैसे जो अब आपने एंगल निकालना है। ठीक है, क्या करना है, आपको पता है कि थ्री सिक्सटी होता है टोटल एंगल, तो क्या करिए थ्री सिक्सटी मल्टीप्लाई कितना है, ट्वेंटी फाइव परसेंट का निकालना है, three sixty multiply by twenty five upon में करना है हंड्रेड। जो भी निकलेगा वो आपका एंगल निकल जाएगा, जो भी निकलेगा वो आपका एंगल निकल जाएगा। देखिए ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जा होता है हंड्रेड, और फोर से शायद थर्टी सिक्स कट जाता है, तो फोर वन जा फोर और नाइन फोर जा होता है थर्टी सिक्स, तो नाइन लिख दिया। अच्छा जीरो भी थी तो नाइन्टी हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे आ गया ऊपर नाइन्टी। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक लाइन जो हमने लगाई है वहाँ पर उसी लाइन पर जो वो नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाना है, और वो जो एरिया हो गया, वो जो पार्ट हमने बनाया वो हो गया। अच्छा डिग्री लगाना है यहाँ पे, तो इसको जल्दी से नोट कर लीजिए कैसे जो मैंने सॉल्व किया वो भी आपकी रफ कॉपी में होना चाहिए। ठीक, कैसे जो मैंने सॉल्व किया वो आपकी रफ कॉपी में होना चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही आपने जिन सेकंड वाला करना है तो मैं सेकंड भी आपको बताऊंगा, पहले आपको इसको नोट कर लें, वीडियो को पॉज कर लें और नोट कर लें। ठीक है, I hope कि आपने नोट कर लिया होगा। नेक्स्ट चलते हैं, नाइन्टी डिग्री आया। ठीक है, ट्वेंटी फाइव परसेंट के लिए नाइन्टी डिग्री आया, तो जो हमने नाइन लाइन लगाई थी तो यहाँ पे जो वो अपनी जो भी आपके पास डी है, ठीक है, उसकी हेल्प से बनाइए, या जो कंपास होता है प्रकार होती है उसकी हेल्प से भी आप लोग बना सकते हैं वैसे। आ, तो वैसे डी की हेल्प से आसान रहेगा, डी की हेल्प से जो वो नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाइए तो इसी लाइन को आप लोग लगाइए, ये बन गया नाइन्टी डिग्री का एंगल। ठीक है, तो ये जो पार्ट बना यहाँ पे, ये जो पार्ट बना, ठीक है, इतना सा पार्ट, तो ये जो पार्ट हुआ, ये हुआ आपका जो मेकिंग फूड और सर्विंग के लिए। ठीक है, जितने कितने थे, ट्वेंटी फाइव परसेंट थे, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट मतलब कि वन फोर्थ पार्ट किया हमने किसका, सर्कल का। I hope कि आप समझ गए होंगे कि कैसे जो ट्वेंटी फाइव क्यों किया हमने। ठीक है, पाई चार्ट बनाया तो पूरा पूरे पूरे पार्ट होने चाहिए। अब देखिए नेक्स्ट इसने बोला था कि किसकी बात करते हैं, अच्छा यूटेंसिल की बात करते हैं। ठीक है, यूटेंसिल की बात करते हैं, यूटेंसिल की बात करते हैं। तो यहाँ पे है फिफ्टीन परसेंट, तो आपको पता है फिर से वही फार्मूला यूज़ करना है, three sixty multiply by fifteen upon में हंड्रेड। अब देखिए जीरो से जीरो कट गई, ठीक है, फिफ्टीन से जो है वो टेन कट जाता है, तो फाइव से काटता हूँ मैं, फाइव थ्री जा और फाइव टू जा, अच्छा टू से जो है वो थर्टी सिक्स कट जाता है, वो पहले भी हमने काटा था, तो nine sorry eighteen, eighteen to जा होता है थर्टी सिक्स। ठीक है, तो एटीन और थ्री आ गया, एटीन और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, एटीन थ्री जा हो गया फिफ्टी फोर, एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर। ठीक है, तो हमारा जो एंगल आया वो नेक्स्ट एंगल वो आया फिफ्टी फोर डिग्री का। ठीक है, तो फिफ्टी फोर डिग्री जो है वो आपने ये लाइन हमारे पास बन चुकी थी, यहाँ पर जो इसी लाइन पर जो आपने फिफ्टी फोर डिग्री का एंगल बनाना है और इस लाइन को लगाना है और यहाँ पे लिखना है वॉशिंग यूटेंसिल। I hope कि आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट एक और मैं बता रहा हूँ, क्लीनिंग द हाउस के लिए है टेन परसेंट, बहुत ही सिंपल है। क्लीनिंग द हाउस के लिए जो वो ए वाली लाइन लगानी है, पर कैसे कितना एंगल बनेगा, क्लीनिंग द हाउस के लिए टेन परसेंट है, तो फिर से वही थ्री सिक्सटी मल्टीप्लाई बाई कितने परसेंट है, टेन परसेंट है, टेन अपॉन हंड्रेड, जीरो से जीरो गई, जीरो से जीरो खत्म, तो थर्टी सिक्स बचा। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे थर्टी सिक्स ही बचा हमारे पास, तो थर्टी सिक्स ही बचा तो थर्टी सिक्स ले लो। थर्टी सिक्स डिग्री का जो है वो एंगल आपने बनाना है, ठीक है। डी की हेल्प से बनाइए, बहुत ही आसान रहेगा। तो, तो यहाँ पे थर्टी सिक्स का जो है वो एंगल बनेगा और इस लाइन को आप लोग ड्रॉ कर लोगे, ठीक है। बीच में लिखना भी है कि क्लीनिंग द हाउस के लिए कितना है, टेन परसेंट है। नेक्स्ट भी बता देता हूँ, वॉशिंग क्लॉथ्स कितना है, थ्री परसेंट है। ये तो बहुत ही सिंपल होगा, छोटा सा होगा क्योंकि थ्री परसेंट तो हमने बताना है। तो three sixty multiply by three percent, three, देखिए परसेंटेज का मतलब है परसेंटेज हटाएंगे तो डिवाइड करेंगे, परसेंटेज लगाएंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे, क्या hundred, three sixty multiply by three hundred आ गया, अपॉन में हंड्रेड, जीरो से जीरो, थर्टी सिक्स से जो है वो टेन कट जाता है, तो टू से मैं काट, काट सकता हूँ इसको, तो फाइव टू जा, और यहाँ पे कितने टू जा, एटीन टू जा होता है, ठीक है। नीचे फाइव आ, आ चुका है, लेकिन ये जो है वो पूरा पूरा सॉल्व नहीं हुआ, तो एटीन थ्री जा कितना होता है, फिफ्टी फोर होता है। ऊपर वाले को मल्टीप्लाई कर दिया फिफ्टी फोर और नीचे आ गया फाइव। अच्छा यहाँ पे देखिए थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई कि हमने जो है वो पूरा पूरा एंगल नहीं बना यहाँ पे, ठीक है, तो कोई बात नहीं, पूरा पूरा एंगल नहीं बना। आप लोग जो है फिफ्टी फोर को फाइव से डिवाइड करिए, फिफ्टी फोर को फाइव से डिवाइड करिए, तो शायद टेन के आसपास आएगा, टेन फाइव जा होता है फिफ्टी, तो टेन पॉइंट समथिंग आएगा। आप लोग पॉइंट को छोड़िए, आप लोग क्या करिए, पॉइंट को छोड़िए, टेन, टेन डिग्री का जो है वो एंगल बनाइए, यहाँ पे टेन डिग्री का एंगल बनाइए, क्योंकि टेन परसेंट तो टेन ही होता है, हंड्रेड का टेन परसेंट टेन ही होता है, ठीक है। तो टेन, अच्छा यहाँ पे हम, चलो कोई बात नहीं, आ, फिर से चेक कर लेंगे इसको, हंड्रेड का टेन परसेंट तो टेन ही होता है, तो फिर से देख लेते हैं इसको, three sixty multiply by ten upon hundred, अच्छा जीरो से जीरो, यहाँ पे आ गया एटीन टू जा और फाइव टू जा, ठीक है, एटीन टू जा और फाइव टू जा, ठीक है, एटीन अपॉन फाइव आ रहा है, एटीन अपॉन फाइव आ रहा है, ठीक है। टेन परसेंट का कर रहे थे हम लोग, थोड़ी सी यहाँ पे बीच में गड़बड़ हो गई कुछ, एटीन अपॉन फाइव, तो फिर से जो पॉइंट में आएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो थ्री पॉइंट कुछ आएगा, ठीक है शायद। तो इसको आप लोग देखिए कि थ्री डिग्री का जो एंगल आपने यहाँ पे ड्रॉ करना है। आ, अच्छा सॉरी, यहाँ पे जो टेन परसेंट का टेन ही आएगा, थ्री परसेंट का हम लोग कर रहे थे, ठीक है, थ्री परसेंट का आपने चेक करना है। देखिए पॉइंट में आएगा तो पॉइंट में मत लें, थ्री परसेंट का तो उतना ही आएगा जितना एंगल यहाँ पे बन रहा है। अब देखिए लास्ट यहाँ पे बचा है फोर्टी सेवन परसेंट का, ठीक है, इसको भी आप लोग वैसे ही करेंगे, three sixty multiply by forty seven upon में हंड्रेड, ठीक है, जीरो से जीरो गई, और टेन से थर्टी सिक्स कट जाएगा, फाइव टू से काट देते हैं इसको, फाइव और एटीन आ जाएगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करें और डिवाइड करें फाइव से, जो भी आएगा वो आपका एंगल बनेगा। मैं बोल रहा हूँ फिर से कि पॉइंट में आपने नहीं लेना है, आप लोग सिंपल जो एंगल आता है, जैसे मान लो आपका एंगल बन रहा है eighty eighty five point five ऐसे बन रहा है, तो इस फाइव को रहने दीजिए, एटी फाइव को लीजिए और एटी फाइव का जो वो एंगल यहाँ पे बनाइए और वो ही आपका आंसर होगा, ठीक है। तो I hope कि आप समझ गए होंगे। फिर से एक बार जो वो अगर आपको समझ आए तो फिर से एक बार इसको जो वीडियो को आप लोग फिर से देख सकते हो, बार बार देख सकते हो, हाँ ठीक है। तो I hope you are understand. तो this is the end. तो आज के लिए आप लोग इसी आ, को करिए, इसी CHAPATTI CHART को बनाइए, ठीक है। और इस टेबल को भी आपने बनाना है ए वाला, ठीक है। टोटल कितने हैं, हंड्रेड है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, thank you.